मेरे प्यारे बच्चों नवस्कार तो शुरू करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में आपजेक्टिव टाइप कुशन करवाएंगे चेप्टर वन लिमिट एंड कॉंटिनिटी अगर आप लोगों ने चेप्टर वन की एक्सरसाइज 1.1 एक्सरसाइज 1.2 और एक्सरसाइज 1.3 कंप्लीट नहीं की है कंप्लीट का लेना लेंक डिस्क्रिशन में जाएगा और इस क्लास में चेप्टर वन के आपजेक्टिव टाइप कुशन करवाएंगे मेरे पैरे बच्चों अगर आपका पेपर आफ्सनल होगा तो इस टाइप से कुशन पूछे जाएंगे अगर आपका पेपर रिटीन होगा तो मेरे पैरे बच्चों यही कुशन रिटीन में बन कर आ जाएंगे अब आप कहोगे कि सर ये कुशन कैसे रिटिन में बन कर आ जाएंगे हम आपको बदाते हैं ये जो चार आपसन आपको दिख रहे हैं हर कुशन में ये नहीं आएंगे केवल और केवल कुशन बन कर आ जाएगा रिटिन में तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है चाहें आपका पेपर आपसेनल में हो चाहें आपका पेपर रिटिन में हो पढ़ना ही पढ़ना है अगर आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो फटा फट वीडियो को लाइक कर दें अगर नए स्टुडेंट ह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ वेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना क्योंकि उसमें आपका यह फायदा होगा जब भी हम नहीं किलास लेकर आएंगे तो नोटिफिकेशन रेविड फायर की तरह आपके पास पहुंचेगा तो मेर वन लिमिट एंड कॉंटिनिटी में हम आपको बताते हैं मेरे प्यारे बच्चों एक्सरसाइज की बात करेंगे 1.1 1.2 और 1.3 आपको एक्सरसाइज 1.1 1.2 1.3 वेसिक आपको अच्छे से पता हो एंड कुशन की प्रक्टिस हो फिर एक बार रिपीट कर देते हैं अगर आपको अब्जेक्टिव टाइप कुशन सॉल्व करना है वो भी डारेक्ट 4G ट्रिक्स है मेरे पहरे बच्चों किसे 4G ट्रिक्स है तब आपको जानकारी होना चाहिए एक्सरसाइज 1.2 से लेकर एक्सरसाइज 1.3 तक बेसिक एंड कुशन्स तब आप 4G ट्रिक्स से डारेक्ट आप टिक लगा सकते हो तो बेसिक आप लोगों का अच्छा होगा तो कोई दिक्कत नहीं आएगे जिन बच्चों का बेसिक किलियर नहीं है तो हमने एक्सरसाइज 1.1, 1.2, 1.3 जब हमने पढ़ाई उससे पहले हमने आपको बेसिक पढ़ाया था तो बेसिक अच्छा होना चाहिए मजबूत तो कोई दिक्कत नहीं आएगे उड़ा सकते हो हरेक कुशन का गरदा वो भी 4G ट्रिक्स है अब पहला कुशन हम आपको बताते हैं कि कौन सा यहा और क्या हमसे मागा गया है तो यहां पर बताया गया है limit of a function fx when x tends to a exist if तो कुशन में हमने क्या देखा exist देखा है तो हमने आपको बताया था exercise 1.1 जब पढ़ाई थी क्या बताया था question हूँ चाहे example आपको exist अगर लिखा हुआ मिल जाए तो existence of limit का यूज करके limit के अंज़रीट बताते हैं तो थोड़ा देख लो exercise 1.1 में existence of limit क्या होता है मेरे पेरवच्चों यहां पर right hand limit और left hand limit की आंसर शीट same आना चाहिए हमने basic पढ़ा था तो हमने यह सपोज कर लिया था yes a by suppose that को sort में say y से लिखते हैं then अगर ऐसा आए तब limit क्या हो जाती है exist हो जाती है एफ एक्स क्या हो जाती है exist हो जाती है तो मेरे प्यारे वच्चों यही हमसे कहा गया है यह जो limit है एक्स टेंस टू ए पर एक्जिस्ट का होगी कौन सा आप्सन करेक्ट होगा तो यहां पर बोलाए आप्सन नंबर फर्स्ट में एनी वन आफ एफ ए माइनस जिरो एंड एफ ए प्लस जिरो एक्जिस्ट तो यह गलत है क्योंकि यहां पर एनी वन इन दो में से एक बोलाए कि एक्जिस्ट होगी और हमको पता है कि दोनों ही एक्जिस्ट होती है दोनों की answer ृढ यहां पर यह सपोस कर लिए कुछ भी हो सकती है तो ए आप्सन इनकरेक्ट हो गया बीदों को both बोला है exist exist तो यहां पे बोला है लेकिन equal नहीं है कहने का मेरा यह मतलब है देखो जैसे f a plus 0 की जैसे answer seat और f a minus 0 की answer seat यहां पे निगलिए 1 upon 2 यहां पे निगलिए 3 upon 2 तो यह be option यह बोला है कि exist both तो यह भी exist है और यह भी exist है लेकिन हमने क्या पढ़ा है कि दोनों की answer seat equal आना चाहिए तो यह incorrect है यह क्या है incorrect यह बी आपसन गलत है क्योंकि exist तो बोला है लेकिन यहां पे equal के बारे में नहीं बोला है और हमने जो पढ़ा है right hand limit और left hand limit equal और वो भी exist समझ रहे हूं infinite को छोड़ के बांकि सारी value क्या होती है exist होती है अब बात करेंगे c वाले option में यहां पर 0 बताया है जीरो एक्जिस्ट भी है तो right hand limit और left hand limit के अंसरी जीरो बता ही है तो यह है correct केवल और केवल जीरो के लिए केवल और केवल जीरो के लिए यह true है लेकिन यहां पर हमने दोनों के answer rate क्या लेती यह यह कुछ भी हो सकता है यह कुछ भी हो सकता है जीरो भी हो सकता है बन भी हो सकता है टू भी हो सकता है वना पांट तरी भी हो सकता है all value अगर यह बना पांट हो है तो दोनों की answer rate बना पांट होगी अगर यह की value 3 पांट हो है तो दोनों की होगी यहां पे बोलाए cable 0 के लिए बोलाए तो cable 0 के लिए इंकरेक्ट है 0 के लिए इंकरेक्ट है all value होना से यह है तो यह correct होता है यह पे दो यह equal है और यह equal है तो आपको पता है दोनों के answer sheet कुछ भी हो सकती है अगर इसकी answer sheet 5 है तो इसकी भी 5 है या फिर इसकी answer sheet 8 है तो इसकी भी answer sheet 8 होगी होगा equal लेकिन यह जानकरी नहीं है क्या होगी जैसे इसे इसने 0 बोला था कि तो 0 पूला था तो यह पाता एट निकले इसकी Azra –सित जब इसकी एट निकले во आ है पिर हम ने चेंज कर दिया यहां पर पर लेक दिया मानास कट बहां पर लिए आप को बताना है वैसे तो यह correct होता लेकिन अब यह correct है क्योंकि यहां पर बहुत फेक्ट नहीं है कुछ भी होगी 8 होगी तो दोनों की 8 होगी माइनस 2 होगी तो समझना है जब आपके समझ में आ जाएगा यह within second में हो जाएगा within second time नहीं लगेगा समझाने में जो time लग जाए लेकिन जब समझ में आ जाएगा यह second हो में लगेगा अब आपके समझ में आ गया आप direct बता सकते हो देख के ही within second में हो जाएगा तो यह पहला हो गया अब इसको आम ब्राफ करेंगे आप second question पढ़ेंगे और बताएंगे कौन सा rule use होगा rule भी बता देंगे साइद आपको याद ना हो हम आपको समझाएंगे और within second में आपको कर लेना है समझाने में time लगेगा यह हम आप से कह रहे हैं लेकिन अगर हम से पूछा जाए कि लगाओ समझाओ ना तो within second में हम उड़ा देंगे इस question को तो बोला गया second question में a function fx is set to be continuous add x equal a तो function जो fx है वो बोला है continuous है add x equal a पर तो continuous function होता है तो आपको पता है f a equal f a plus 0 equal f a minus 0 दूसरी जो आपने दूसरी जो limit पड़ी है वो यह पड़ी है इसकी answer sheet और इसकी answer sheet equal आ जाए ठीक है या फिर यह तीनों की answer sheet एकको ला जाए तो continuous होता है तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर बोला है यह exist तो exist तो आपको मिलेगा ठीक है exist तो मिलेगा लेकिन इक्वल आपको देखना है फिर बी वाले बोला एफ ए एक जिस्ट है इसमें बोला है इतना इक्वल इतना इसमें बोला है नाट इक्वल तो डी तो साफ साफ नजर आ रहा है क्योंकि हमने पड़ाए अगर continuous है continuous function है तो यह यह फार्मूले में इक्वल आपको यूज़ करना है तो यहां पर नाट इक्वल यह तो पहले से गलत हो गया x इक्वल ए पर एक यह है एक यह है तो इक्वल देखो कहां पर यह गलत है यह वाला गलत है और बी वाला गलत है क्योंकि हमें equal देखना है देखो अगर option में ऐसा हो या ऐसा हो तो आपको क्या देखना equal exist तो हर एक limit की value होती है exist तो exist पर थोड़ी हम focus करेंगे हमें तो equal देखना है देखो तो देखो कौन सा option अब बचा है यह सी वाला यह करेक्ट है अब इसको रफ करेंगे next पढ़ेंगे और समझाएंगे हमने आपको पहले ही बताया कि समझाने में time लग जाए कोई दिक्कत नहीं जब आपके समझ में आ जाएगा within second में आप इसे लगाऊगे यह question है यह x tends to a मतलब यहाँ पर कुछ भी हो a हो one हो all value x की all value पे यह क्या होता does not exist क्योंकि exercise exercise 1.1 का question 4 का second exercise 1.1 का question 4 का second हमने solve किया था आप silent comma delta से आपने exercise 1.1 complete नहीं किये कर लेना यह objective type question उसी बच्चे के समझ में आएंगे chapter 1 की all exercise पड़ी हो और plus basic भी तयार हो तो within second में आप बता सकते हो तो मेरे प्यारे बच्चों हमने question लिया था यहां पर question 4 का second यही था वहां पर यहां पर यह वहां पर जीरो था यहां पर जीरो था यहां पर तो all value के लिए क्या होता does not exist तो देखो does not exist कहा है यह वाला है डी वाला आप सब यह correct है does not exist तो a v और c a में बोला exist exist तो होगा नहीं गलत बी में equal बोला equal तो होगा नहीं equal to zero तो होगा नहीं equal to infinite तो होगा नहीं तो does not exist में टिक लगाना है देखो हैं कितने simple मतलब basic पता हो वाई जांकारी होना चाहिए यह objective ट्राइप position within second में आप कर सकते हो अब four question देखो यह भी question हमने करवाया था exercise बन पॉइंट बन में था four का first part आप silent comma delta का use करके पूर्व किया दा तो यहां पर है यहां पर जीरो है कुछ भी हो कहने मेरा मतलब है यहां पर zero है कुछ भी हो सभी के लिए आंजर सीट zero पे टिक लगाना है किस पर लगाना है जीरो पे, अगर यहां पे जीरो है तो जीरो पे टिक लगाना है इतना ध्यान लगना है, यहां पे जो भी है उसी पे आपको टिक लगा लेना है यहां पे जीरो है तो जीरो कहा है क्योंकि इसकी वहलू हमने जीरो निकाले थी बी करेक्ट है ठीक है यह हो गया इसे क्या लगवाओ गया देख लेना यहां पर डारेक्ट अगर कुशन 3 की बात करें यहां पर X का इंटू है यहां पर नहीं है तो मेरे प्यारे बच्चों जब X का इंटू नहीं है तो does not exist अगर X का इंटू है साइन हो चाहें कॉस दोई टाइप के कुशन है यहां पर साइन हो सकता या कॉस हो सकता यहां पर साइन हो सकता या कॉस हो सकता दोई टाइप के कुशन है तीसरा टाइप बनता ही नहीं है तो चाहें X का इंटू हो चाहें X स्कॉाइर का इंटू हो चाहें XQ का into हो चाहें XC power 4 का तो answer sheet पे 0 पे tick लगा देना यहां पे 0 है तो 0 पे tick लगाना है अगर A है तो A पे tick लगाना है अगर B है तो B पे tick लगाना है अब बात करेंगे 5 बाले में 5 बाले में बोला है कि यह function है और limit X change to 0 प्लस FXC value बताना है तो मेरे प्यारवचों plus क्या बताता है राइट हैंड limit बताता है आरेचल आरेचल बताता है तो आरेचल की limit आपको निकालना है हम आपको बताते हैं मेरे प्यारवचों अगर condition less और greater किये तो greater से आपको आरेचल पता चलेगा और less less देन से ले चल पता लगेगा तो यह जो हम बता रहें सब 4G Trix से बता रहें 4G Trix हैं तो देखो यहां पर हमें Plus दिख रहा है तो यह बताना ही है तो Right Hand Limit देखो यह है greater than और दूसरा तरीका यह अगर Plus है तो एक सी तरफ देखता हूं तो ऐसा यहां पर देखना ऐसी कौन सी condition है ऐसी कौन सी condition है जो इनकल्टी एक सी तरफ देख रही है तो यह नहीं देख रही है तो यह प्लस जो है इसमें लाई नहीं करेगा लेकिन इसे में लाई कर जाएगा तो इसके अपोजीट तुम्हें क्या करना डारेक्ट बैलू रखना है पोजी ट्रिक है बाएं है यहां पर यहां पर रख दो ने पर यह तो पर तो फाइब स्वाइब यह लगा वह श记्णि टैन सक्ति है किर दो वाले फोरजी ट्रिक से उड़ा दो विदिन सेकेंड में ताइम नहीं लगता है अब आजाओ सिक्स वाला कहता है एक पॉलिनोमेल फंक्सन इन आज अब फंक्सन के से अपने मयत पड़िये हम से तो आपने रॉले की फिरमे में जो स्टेट्मेंट लिखाया था कथन लिकवाया था वहां पर छे फंक्सन आपको बताये थे class 12 में यहां पे लिखा देते हैं अगर आपने class 12 में हम से नहीं तो हम छे फंक्षन लिखा देते हैं अगर कुशन आ जाए फंक्षन से तो बिदिन सेकंड में टाइम नहीं लगेगा आप लोग उड़ा सकते हो फंक्षन की बात करें तो यहाँ पर देख लूँ करने मतलब है fx को बोलते हैं नम्बर फ़स्ट पोलिनॉमिल थेन्दि में हिंढी बोलते ठीक है सेकिंड में रेशनल एक्सप्रेशन बोलते हैं हिंदी में परी में बेंजक अब आजाओ थार्ड में लॉगर्थमिक सेल लॉगर्थमिक उटनाल मतलब होता लगू गडकी यह लगडकी है यह सब लिखारे फंक्सन है पोलिनोमिल फंक्सन रेशनल एक्सप्रेस फंक्सन लौगर्थमिक फंक्सन और नमबर फोर आजाओ Exponential Function Exponential Function Exponential का मतलब होता है चरगातांग ही है चरगातांग ही है नमबर फाइब है Sine and Cosine यह होता है तिरकोने मिती है फलन साइन पॉस क्या होता तिरकोने मिती है फलन नमबर सिक्स रूड वाले रूड में जैसे X स्कॉयर माइनस 4 आ जाए या फिर 2X फ्लस 5 में जाए तो बन बाई बन समझा जाते है पोलिनोमियल आपको पता ही है कि X की पावर descending हो चाहे ascending हो power positive होना चाहिए तो पोलिनोमियल बोलता है rational का मतलब होता है numerator and denominator मतलब अंस बटे हर में लिखा जाए बेन जग तो उसे बोलते है rational expression log अर्थ में तो दूर से पैचाब लोगे कि जिसमें log है जिस function में log है जैसे log 2X प्लस 1 log sign X तो वो लगू गड़की होता है exponential का मतलब होता है E की power वाले हिंदी में बता देते हैं E की घात वाले exponential का मतलब होता है चरगात अंकी है जो E की घात में लिखे जाए ठीक है अब sign cosine ये जानते हो ये root वाले जानते हो तो मेरे प्यारे बच्चों अगर ये 6 आपको function दिख जाएं तो डारेक लिख देना है आलवेज आलवेज continuous आलवेज continuous आलवेलू आलवेलूज आफ एक्स एक्स ही कुछ भी वैलू हो ये continuous होंगे ये 4G trick है ये क्या है 4G trick 4G trick है भाई वे दिन सेकेंड में बता सकते हो तो देखो polynomial function कहता इज नेवर continuous इन आर्ट नेवर का मतलब नहीं नेवर का मतलब गयाता नहीं तो continuous होगा इसने बोला नहीं होगा और हमने क्या पढ़ा है 4G trick से continuous फिर भी वाले में क्या बोला है उसने में और में नाट भी तो इसकी हिंदी बता देते हैं में या में नाट भी साइड होता है क्या होता है साइड में भी में भी को हिंदी में बोलते है साइड इसने बोला साइड continuous हो या ना हो नाट का मतलब नहीं में भी में भी की हिंदी होती साइड तो साइड हो continuous function या ना हो ये बोला तो ये गलत है साइड तो आएगा ने confirm मोहर लगाना है confirm है कि continuous होगा आप c बाले में बोला is always continuous in our तो always continuous all values आप x x की हर एक value पे ये continuous होगा तो c correct है और d में क्या बोला is continuous in our except at x equal 0 इसने किवाद single point पे बोला है single point पे बोला है continuous लेकिन हमें पता है all values मतलब कुछ भी एकसी value हो कुछ भी हो तो continuous होगा तो ये d गलत है क्योंकि single point पे बोला है अगर single point पे पूछा जाता question में तो ये correct होता single point में अगर पूछा जाता तो ये d correct होता समझे रहें जैसे हम आपको बता रहे हैं पूरे youtube पे challenge है कोई ने बताएगा हर option की जानकारी दे रहे हैं पूरे youtube पे challenge है हर option पे जानकारी कोई teacher नहीं देता है के वही बताता है teacher जो correct है incorrect की जानकारी नहीं देगा अगर दे दे कोई teacher तो पढ़ाना छोड़ देंगे बाई जैसा बता दें ऐसा अगर पढ़ लोना भविस में कहीं दिक्कत नहीं आएगी नहीं तो youtube पे आपको पता है यह 95% teacher 50 रुपे बाल है आईए हमने पढ़ाया आप भी पढ़िये मतलब पढ़ाते तो हैं लेकिन रट के पढ़ाते हैं तो आईए हमने रट आया आप भी रटिये तो वो teacher बेकार के होते हैं वो बेकार के teacher होते हैं जो रटवाते हैं उन्हें कोई जानकारी नहीं है लेकिन फिर भी बच्चे पढ़ रहे हैं उन्हें कोई बच्चों की जानकारी नहीं होगी जैसे हम class 12 में पढ़ते थे या फिर 10 में पढ़ते थे हम भी आपके जैसे थे तो हमको भी जानकारी नहीं थी कौन टीचर बढ़िया कौन नहीं जहां बैट गया नवस्कार गुरु जी बहुत अच्छा आप पढ़ाते हो बेकार पढ़ाते हो आप अब पता चला जब हम बढ़े हुए चीजों को समझा तो हमने उन टीचर से कहा जिन्होंने हमको पढ़ाया हमने कहा आपकी पढ़ाई जो है मेरे आगे पीछे गुमती है जैसा आपने पढ़ाया ऐसा अगर पढ़ाए ना बच्चों को कभी भी टॉपर नहीं बन सकते बच्चे तो उनसे हमने बोला जिन्होंने हमको पढ़ाया हमने यही बोला था कि आपकी जैसी पढ़ाई आगे पीछे गुमती है मेरे तुमने बेकार पढ़ाए और किताब बला छबाते रहे बच्चों का भविस नहीं बना पाए हम बनाते हैं गारंटी तो एल्थ में हंडेड में हंडेड नंबर आएं बच्चों के और आपको लगता है हम आपको बाटसब नंबर देते हैं यहाँ पे लिख देते हैं 760-762-0452 यह बाटसब नंबर है मेरा मैसेज करना हम आपको 3-4 मार सीट हैं कि फोटू दे देंगे देख लेना मैत में 100 में सव में सव ही आएं नंबर बच्चों के हम रटवाते नहीं हैं हम समझाते हैं हमने पहले ही आपको बताया है हमको टाइम लग जाए कोई दिक्कत नहीं है जब आपके समझ में आजाएगा यह कुशन बिदिन सेकिंड में लगा हुए तो देखो बिदिन सेकिंड में लगा अगर हमसे पूछा जाता है इसमें कौन सा करेक्ट आपसन है तो लगा दे टिक अब समझाने में देखो यह लिखा आपको बताया कि सेकिंड में लगा दो अब सेविन वाला कुशन है दा फंक्शन एफएक्स पहले इसको अम रफ कर देते हैं फिर सेविन वाला बता रहा है तब तक आप लोग पढ़ों क्या दिया है और क्या हमसे मांगा गया है तो यहां पर बोला गया है दा फंक्शन एफएक्स इक्वल एक्स साइन बना पाने यह फंक्शन देखो फोर हो सेविन एक्स साइन बना पाने यहां पर जीरो था तो जीरो पर टिक लगा दिया था ठीक है इसकी लिमिट पूछी गई थी यहां पर देखो क्या पूछा गया की एकस्पी वैलु क्या है झिए फिर या फिर अदर बैलू यहां पीलू नहीं दी गयीं हम आपको देखना है और सिंब टेख लगाना है तो कहता है कंपर इंट जीरूअनली तो हमने क्या बताया था यहाँ पर 0 है तो 0 पर टेक लगा वो तो लिमिट की बात हो गई यहाँ पर बोलाए कि X into sign बना पान X है कहता है continuous at 0 only तो मेरे प्यारे बच्चों आपको पता है है कि अगर यहाँ पर 0 है तो अन्थ हिट 0 डालेगा A है तो A डालेगा B है तो B डालेगा तो अगर हम बात करें A की तो A गलत है क्योंगे केबल और केबल 0 पर बता रहा है ने फ़िए फैर पर फ़िए और si पर ऐसे फो GIR्फ बिलेंगे फोल निकलेगे झआ इस पंप जीरो एफ जिरो प्लाष जीरो और एसềnवा सिरो की क्याक़ निकालोगे तो सी क्लिभ्म पर फिर्प यह लेकिन आल है लूब आपको बताना है आगे लिखा है डिसकांटिनिवस तो डिसकांटिनिवस पहले ही गोली मार दो आपको बता है एकस का इंटू हुआ है तो जरूर कांटिनिवस होगा अगर ऐसा होता तो डजनाट एक्जिस्ट तब डिसकांटिनिवस को चेक करते हैं डिसकांटिनिवस कहीं द यह ना होता यह वाला तो हम यह वाले पे टिक लगा देते हैं आल वैलो पे यह क्या होगा continuous होगा तो सी correct है मेरे प्यारे बच्चों और भी इसके कुष्ण है यहां तक आपके समझ में आ गए होंगे अब next बताते हैं अब आपको कुष्ण 8 देख लेना है यहां पर बताया गया है the function fx equal इतना is कौन सा आप सन correct होगा 4G trick से आपको बताएंगे बड़े काम की 4G trick है within second में कुष्ण लगेगा हमने आपको बताया था 6 function तो उसमें से यह मिल गया देखो यहां पर यह आपको कॉस देख रहा है यहां पर भी कॉस देख रहा है तो मेरे प्यारे बच्चों जो को साइन function होते हैं वो क्या होते हैं continuous continuous all values of x अब देखो कहां तहां पर all values x गे तो अगर यह option में देखा जाए तो continuous for all values of x दी में देखा जाए यहां तक तो सेम है और cb यहां तक सेम है और d में क्या बोलाए discontinuous तो यह तो हटा दो d तो पहले से ही गलत हो गया अब देखना आए a b c में मेरे प्यारे बच्चों हम a में तक लगा देते हैं लेकिन यह cosine है न कहिने मतलब है cos cos का graph आपको पता है cos का graph यहां से start होता है यहां से start होता है zero से मेरे प्यारे बच्चों cos का graph कहां से start होता है zero से तो accept a x equal zero graph आपको समझ लेना है मेरे प्यारे बच्चों b incorrect होगा b तो पहले से ही बता दो और d बता दो a देखो continuous for all values of x और c में बोला है accept add x equal zero हम a में टिक लगा देते अगर graph की जानकारी ना होती तो आपको लोगों को भी graph की जानकारी होना चाहिए अगर यहां से start होता है तो accept करेगा zero को तो यह c correct हो गया अगर यह c option ना होता तो हम a पे टिक लगा देते लेकिन a पे तभी टिक लगाते जब यह option ना होता ठीक है तो यह incorrect है c correct है अब बोलेंगे नाइन वाले में क्या करना है फूर जी ट्रिक से आंजर शीट बता रहा है और बेसिक से आप लोग लगा लेना बेसिक से लग जाएगा कोई दिकत नहीं आएगी एक्स इक्वल जीरो पर काम करना आपकी एफ़े एफ़े पिलस जीरो और एफ़े माइन जीरो की आंजर है कि ठीक है अब बात करेंगे हम नाइन वाले कुशन की believers फॉंक्सेन एक्स इक्वल इतना यहां पे क्या है रग और यहां पी शीरोज ऑप और आवज और है हैश लुक्रेंदि नो मेड़ फॉले girkey फॉछिड़ प्लिनोमेल यह फंक्षं किया बताया था हम नहीं अभी आ क वेलूज आफ एक्स कॉंटिनिवस आल वेलूज आफ एक्स की फंक्सन कॉंटिनिवस होता है देखो आल वेलूज आफ एक रेक्ट है तो बी सी और डी ये इनकरेक्ट हैं तो हम बता रहें 4G ट्रिक्स है फंक्सन के बारे में जानकारी होना चाहिए तो डारेक्ट आफ बिदिन सेकिंड में बता सकते हो अब बोलेंगे कुसन टेन में तो मेरे पैरवच्चों कर कुसन टेन की हम बात करें तो ये फार्मूला है डारेक्ट आपको याद रखना है देखो लिमिट अगर एक्स टेंज जीरो वन प्लस वन अपान एक्स की होल पावर एक्स ए देता है कहने मतलब है यहाँ पे जो होता है यहाँ पर वही पावर में लिखा जाता है जैसे अगर हम बात करें लिमिट एक्स टेंज टू जीरो बन माइनस वन अपान एक्स की होल पावर एक्स तो एकी पाव माइनस बनाएगा जो भी हो अगर यहां पे टू है तो यहां पे टू आएगा ठीक है तो मेरे पहरे बच्छों यह आपको समझ लेना यह सारे के सारे खाल जाल सी है तो खुसें 10 में यह बता दिया गया है कि इस लिमिट के आंज भीड बठाएए तो आपको सीवे ठीक लगादेना है बताओ इसे लगादें चलो लगा देते हैं बेसिक से लगाते हैं सिखाते हैं यह farm willen डार्रेक यार्ट कर लेना देखो если बेसिक से देखलो इसको लगवा देते हैं कुस्सन कहुं साय है 10 इसकी लिमिट फूछी गई है क्या पूछी कही है limit x tends to 0 1 plus x की whole power क्या है 1 upon x ठीक है तो अगर हम बात करें form के जैसे 0 डालेंगे न तो 1 यहां से मिलेगा उपर क्या मिलेगा infinite तो 1 की power क्या मिल गई infinite जब 1 की power infinite मिल जाती है तो log से solve होता है इतनी आपको जान का रही है तो let y को हमने ले लिया इसको x tends to 0 1 plus x ही whole power 1 upon x तो यहां पर क्या लिक होगे take in log both side जब form आपको मिल जाए 1 की power infinite तो कसम खालो कि हमें log से ही लगाना है और कोई दूसरा तरीका नहीं है log से ही करना है तो log y को limit x tends to 0 log 1 plus x ही whole power इतनी अब इसको आगे ले लो limit x tends to 0 तो उपर आएगा 1 plus x और नीचे आएगा x और equal होगा बाई के अब देखो form काउन से बन गई यहां पर उपर डालोगे log 1 मिलेगा केब log 1 की value 0 होती है और नीचे डालोगे 0 form क्या मिल गए 0 upon 0 मिल गए ना अब मेरे प्यारे बच्चों आपको क्या करना डिफरेंसियेट करना है यह लहाँ स्पीटल रूल यूज कर लेना है जब फॉर मनती है 0 upon 0 या फिर इन फाइन अपान इन फाइन तो नीउमरेटर का अलग डिफरेंसियेट करते हैं डिफरेंसियेट का अलग करते हैं तो यहां पर जो वैरियेविल है ना उसी के बिद रिस्पेक्ट आपको डिफरेंसियेट करना है तो लॉग का होता है अपान में इसका अगेन करो 1 का 0 एक्स का 1 अपान 1 ठीक है थोड़ा और सॉल्व करेंगे फिर लिमिट की वैलू डाल देंगे तो कुल मिलाकर हमको कितना मिला इतना मिला और इक्वल क्या चला था लॉग बाई अब लिमिट की वैलू डाल दो इतना नोट करो जल्दी ये बेसिक से आपको बता रहे है मज़ा आएगा बाई उड़ेगा कुशन का गर्दा हर एक कुशन का उड़वाएंगे गर्दा तो लॉग बाई के एक्वल डालेंगे लिमिट की वैलू तो इतनी मिलेगी लॉग बाई एक्वल वन अपान वन लॉग बाई एक्वल वन ठीक है चलो इतना नोट करो अब इसको रफ करेंगे और आगे बढ़ाते हैं यहाँ पर लॉग उस तरब जाएगा न यहाँ पर जो है बेस यह जो बेस है यहाँ पर E कुछ नहीं है तो E होता है तो मेरे प्यारे बच्चों अभी यह बेस किसका रहेगा अभी लॉग का है लॉग उस तरब जाएगा तो इसका बेस हो जाएगा तो Y उक्वल A और बाई किसे लेट क्या था एक्स टेंज टू जीरो और वन प्लस एक्स होल पावर वन अपान एक्स इक्वल ए तो इसे ऐसे करके बेसिक से लगाना है लेकिन डारेक्ट याद रगना ये है फार्मूला अब नेक्स जो आए कुसन देख लेना है 4G ट्रिक से आपको लगवा देंगा चलो बाई ये वाला देख लो यहाँ पर क्या बताया गया अब मोड वाले कहीं कुसन देख जाए मोड है या एक्स प्लस वन मोड में है या एक्स माइनस वन है एक्स प्लस टू है तो आपको क्या करना कॉंटिनिवस बता देना है डारेक्ट क्या बता देना है कॉंटिनिवस कहने मतलब है आल वैलू जाफ एक्स एक्स की चाहें कोई सी वैलू हो सभी वैलू पर ये मोड वाले जो होते है कॉंटिनिवस होते है कहीं दिख जाए आपको चाहें आप फ़ाब देख रहे हो चाहें कहीं घूम रहे हो मोड वाला अगर कोई आपसे पूछ दे function continuous होता है या नहीं तो बता देना होता है all values देखो यहां पे क्या है यह continuous for all यह तो गलत होगा discontinuous यह भी गलत होगा क्योंकि यहां पे केबल और केबल पूछा गया है only x equal zero पर और हमको क्या पता है हर एक value पर यह continuous होता है तो एक के लिए नहीं बताना है अगर यह ना होता यह वाला तो यह वाले यह यहां पर टोगल बाल्म का गया let fx equal sign x upon x when x not equal 0 then the value of f0 so that fx becomes continuous at x equal 0 तो वाई यहां पर हमें किसकी वेलू बताना है यह 0 की और बोला है जो fx है पहले से continuous है तो आपको बता है यह इसकी वेलू 1 होती है इसकी वेलू क्या होती है बन होती है देखो कैसे हम आपको basic से लगवा देते हैं और यह आपको पता हो लिख लेना कहीं जैसे limit x tends to 0 है sin x upon x बन होता है इसे और करके भी लिखा जाता है limit x tends to 0 x upon sin x ये भी बन होता है ये दो हो गए दो और देख लो एक होता है 10 में 10 x upon x equal 1 होता है इसका और करके देख लो limit x tends to 0 x के upon 10 x equal 1 कहने मतलब है यहां पर form बनती है कौन सी form बनती है जीरो अपान जीरो की form बनती है तो आपको क्या करना है ये ल हास्पिटल रूल लगा के आंसरीट निकाल देना है ठीक है basic से लगवाएं इसको वैसे तो आंसरीट बन है इसकी चलो basic से देख लो इसको note कर ले ना कहीं ना क तो यह जीरो डारेक्ट ना निकालो क्योंकि form बनेगी ना तो हमें लिमिट लेना है कहने मतलब है आप कहरो कि सर एफ एक्स इक्वल है मेरे पास साइन एक्स अपान एक्स हमें यह जीरो की निकालना है तो आप कहरो कि सर यह तो डारेक्ट निकालता है यह तो डारेक्ट नि तो क्या मिला ओपर 0 नीचे 0 फॉर्म बन गए तो फॉर्म जब बन जाए तो आपको इसमें भी लिमिट लेना है इसमें भी लिमिट ली जाते हैं अभी तक exercise 1.1 में और 1.2 में और 1.3 में इसकी direct value निकालते हैं निकालते हैं direct value क्यों क्योंकि फॉर्म तो नहीं मिली थी तब ही direct निकालते थे लेकिन अगर फॉर्म बन नहीं है तो डारेक्ट नहीं निकाल सकते हो इसकी value लिमिट का यूज करके निकालना है यह भी ध्यां रगना है चलो भाई फॉर्म तो बन गई यहां पर 0 upon 0 यह लो 0 upon 0 बन गई अब क्या करेंगे हम differentiate कर लेंगे साइन का क्या होगा कॉस और नीचे बन अब फॉर्म नहीं बनेगी फॉर्म नहीं बनेगी अब डाल दो एक सी वैलो कॉस जीरो बेलो बन आंधर रिटा गई तो और भी इसके कुसन अभी हैं करवाते हैं इतना नोट कर लो जल्दी अब आपको कुसन 13 देख लेना है यहां पर बताया गया है if the function fx is defined on r why fx equal इतना तो मेरे प्यारे बच्चों आपको यहां पर rational and irrational दिख रहा है कहीं आपको दिख जाए rational and irrational तो not continuous पर आपको टिक लगाना है any point x की value कुछ भी हो not continuous पे टिक लगाना है तो आपको दिख रहा होगा option में यह तो continuous बता रहा है यह गलत हो गया यह भी continuous बता रहा भी गलत हो गया और c continuous बता रहा है यह भी गलत हो गया यह d correct है मेरे पैरे बच्चों अब आपको यहां पर समझ लेना है थोड़ा सा basic बेसिक में जैसे number first fx equal यहां पर minus x और 0 ले लेते हैं और यहां पर बोल देते हैं x क्या है rational ठीक है और यहां पर बोल देते हैं x is irrational समझ लेना जो बता रहा है थोड़ा space कम है ठीक है लिख जाएगा ठीक है सेकेंड देख लो fx equal इसे x हो यहां जीरो यहां पर हमने negative ले लिए यहां पर positive ले लिए अभी लिख लेते हैं फिर आपको समझाएंगे कि करना क्या है x is irrational मतलब इस type के आपको function दिखे जाएं तो बता देना है all values of x all values of x then fx is continuous अब आप कोगे सर आपने तो बताया है कि rational and irrational function कहीं दिखे जाएं तो आपको not continuous पर टिक लगाना यहीं बोला है लेकिन इनको छोड़के इनको छोड़के जैसे minus x 1010 जैसे x0 तो मतलब इस type के question rational and irrational देखे जाएं केबल minus x0 या फिर x0 उपर नीचे भी हो सकता है 0 उपर हो सकता है minus x नीचे हो सकता है यह ऐसे रहेगा rational irrational यह भी उपर नीचे हो सकता है ऐसे 0 उपर चला जाएगा x नीचे चलाएगा मतलब इनको छोड़के अगर यह दो आपको इस type से कहीं दिख जाएं तो continuous पर टिक लगा देना है all value x के लेकिन अगर इनके अलावा कहीं आपको बदला हुआ नजर आ जाए इनके अलावा जैसे यहां पर क्या है बन और minus चेंज है तो क्या बताया है not continuous तो रेशनल एंड इरेशनल आप को दिख जाएं तो समझ लेना दो टाइप होते हैं फास्ट टाइप है continuous लगाना है और सेकंड टाइप बाले कोस्टन में माइनस एक से जीरो को छोड़के केवल और केवल माइनस एक से जीरो को छोड़के अधर कुछ भी लिखाओ तो not continuous लगा देना है अब नेक्स्ट की बात करेंगे इसको हम रफ करेंगे यह कहीं ना कहीं आपको लिख लेना है तब ही आप 4G ट्रिक से आंसर शीट बता सकते हो बिदिन सेकंड में बिदिन सेकंड में उड़ा सकते हो इन कुस्टन को अब बात करेंगे हम 14 अब 14 तो यह फार्मूला है किसका है इसका फार्मूला है चलो basic से लगवा देते हैं जैसे 4G ट्रिक 4G ट्रिक से आपको बता दिया यह फार्मूला है लेकिन अगर चाहो तो लगा देते हैं X टेंस टू 0 A की पावर X माइनस 1 अपान X तो यहां पे फार्म बन गई जब 0 रखो गे बन में इससे बन गया 0 अपान 0 लो फार्म बन गई ना डिफ्रेंसियेट कर लो कर लो एकी पावर X लाग A वेसी इसका हो गया 0 अपान में बन ठीक अब तो फार्म बनेगी ने लिमिट एकस टेंस टू 0 A की पावर X लाग A वेसी अब डाल दो X2 लो लाग A वेसी एकी पावर 0 तो बनाएकना लाग A वेसी तो क्या मिला लाग A वेसी यह लो यह दारेक्ट आपको याद विढ़ना चीजिए फार्मुला है तो आईसे लगाना बेसिक से 4G ट्रिक से हमने आपको बताया कि डारेक्ट टिक लगाना आई अब बात करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट की बात करेंगे कौन सा नंबर है देखो 13 हो गया 14 हो गया अब 15 की बात करेंगे कहता है विश्टू आप दा फंक्शन साइन एकी पावर लॉग एक्स और कॉंटिनिवस अन आर तो मेरे प्यारे बच्चे अ प्य है नन आप दी इसको तो गंजिल कर लो क्योंकि फंक्शन आपको बताए थे हमें साइन हो बिए को उसों निवस होता है क्सपोनेंचिल एक की इह भात वाले यह भी कॉंटिनिवस होता है ल Championship इस लिखे अब आपको होगे की सर यह कंडिशन का मतलब क्या है मतलब आपको बताएंगे आपने पड़ा होगा लॉग टू की बैलू पॉइंट तीस दस तीन सो अगर हम आपसे पूछे माइनस टू की बैलू बता हूं तो नॉट डिफाइंड नॉट डिफाइंड यह परिवासि स्पेड होता है अप पोजिटीब इसको रॉिफ कर देते हैं नॉट डिफाइंड होता है तो तो इसके लिए कंडीशन होना चाहिए यह होता तो इसको चोड़ दू यह कॉंटिनियवस नहीं होगा बैसे तो हमने आपको फंच्टिन याद करवाएं कि छे फंच्टिन होते हैं कहीं दिखे जाएं continuous पे टिक लगा लेना है लेकिन log वाले में condition होना चाहिए साथ में positive पे value देता है negative पे नहीं देता है तो इसको छोड़के अब बचे दो sign और e की power x यह तो continuous होते है all value पे तो sign और e की power x देखो किस option में एक correct है यहां पे log आया है यहां पर भी log आया है log जिसमें आजा है वो incorrect और जिसमें log नहीं है वो ही correct है यह कई ना कई लिख लेना है जो हम आपको बताते हैं यह basic है भाई basic अगर नहीं सीखोगे तो आप within second में कुसन नहीं कर पाऊगे बिदिन second में लगा सकते हैं अब 16 कुसन बात करेंगे यह आफसाइलन कमा डेल्टा है तो आफसाइलन कमा डेल्टा वाले जितने कुसन मिल जाए सारे सारे continuous होते हैं इसकी तो आपको 4G trick हम बता देते हैं 4G trick काम करेगी वाई 100% 4G trick काम करेगी लेकिन आपको याद होना चाहिए यह वाला ठीक है implied that क्या होता है fx minus का efa mode में और less than क्या होता है अपसाइलन अपसाइलन होता है ठीक है मेरे प्यादा वास्चों यह फॉर्म है अकर बात करें फॉर्म की यह फॉर्म क्या है सावर्म कामर डेल्टा इसा हरि सकते हो इसको इदर इसको उदर लेकिन अगर कोई पूजद सब्सक्राइब करते हो तो उसकी सही वार्म यह सई फॉर्म है तो continuous तो होगा लेकिन साथ में क्या होना चाहिए continuous तो होना ही चाहिए लिखा हो option में और एक सी बहलू एबी हो यह वाली क्योंकि एक सी बहलू नहीं होगी तो यह कामी नहीं करेगा यह जो अब सरन कमा डेल्टा की जो नहीं है अगर एक सी बहलू नहीं है आपके पाल तो यह कामी नई करेगा तो एक सी बहलू होना चाहिए तब ही यह continuous बताएगा यहां पे कुछ भी हो अगर यहां पर बन है तो यहां पर बन होगा यह है तो यह जीरू होगा व अब देखो यहां पर कहता है definition of continuity of a function fx at a point x equal a delta difference in general upon तो मेरे प्यारे बच्चों आपको बता है epsilon और a epsilon और a हमने आपको बता है epsilon कमा delta है तो epsilon और a देखो यह देखो यह जरूर साथ में रहेगा तो यह 16 हो गए यह तो basic है भाई अब बात करेंगे हम 17 की 17 में बोला गया है यह function fx side to be continuous at a point x equal a for each अब silent greater than 0 then exist a delta greater than 0 such that अब इसमें सही form पूची गई है ऐसा कहीं लिखा हो देख लो यह form सही नहीं है क्योंकि यह चीज पहले लिख दी यह बाद में लिख दी सही form देखना है यह उल्टा है देखो ना जो चीज यहां पर वही चीज यहां पर लेकिन यहां पर और गलत दे दिया गया गलत पर और गलत ठीक है यह देखो एक्स माइन से लेस देल्टा और एक्स मानस एक्स गिरेटर दिया है गलत लेस लेस होना चाहिए लेस लेस देखो कहां पर है यह लेस लेस है यह करेक्ट है यह तो बेसिक में पड़ाया था अब 18 कुस्तन देख लो 18 में बुला गया the implication इतना यह देखो इन दा definition of continuity यह लिखा है देखो पूरा पूरा के ती से बताना है है यह जो लिखाया है यह ना इ sich से बताना है देखो यह पर लेस है तो पहले तो ओपिन इंटरवल देखलो में ओपिन आता है इंटरवल यह वाला अगर जिसे ले दे निकोलो और ग्रेडर दे निकोलो तो क्या था किलो जाता है तो यहां पर ले से ओपिन वाला देखो इंटरवल कौन सा है ओपिन वाला किलोज वाला पहले ही कैंसिल कर लो किलोज वाला किलोज वाला किलोज वाला किलोज वाला यह सी C गलत हो गया और D तो गलत है D तो गलत है नन आपड़ी जिन में से मिल जाएगा न क्योंकि अपसालन कमा डेल्टा वाले गुसन नन आपड़ी होते ही नहीं है ठीक है अब देखो यहाँ पर यह उल्टा दिया है डेल्टा पहले होना चाहिए अपसालन बाद में होना चाहिए डेल्टा वाला पहले होना चाहिए अपसालन बाद में होना चाहिए यहाँ पर देखो यह वाला डेल्टा वाला पहले है अपसालन बाद में है तो यह भी करेक्ट है डेल्टा वाला पहले है अब सालेंट वाला बात में होना था यह ऐसे करके चेक करना है यह तो हो गया ना अब इसके और भी कुस्टन नहीं करवाते हैं नोट कर लो जल्दी इतना अब आपको कुस्सन 19 देख लेना है यहां पर बताया गया है विच आप दा सौनुवास्ओन उक्षू जीरो आपको function बताना है ऐसा function बताना है जो continuous हो add x equal 0 पे तो देख लो कौन सा option correct होगा तो मेरे पहरे बच्चों यहां पर आपको क्या दिख रहा है mode mode x दिख रहा है हमने आपको बताया था कि mode वाले कुशन कहीं दिख जाएं आपको mode वाले कुशन कहीं दिख जाएं ठीक है तो क्या बता देना है continuous बता देना है single होना चाहिए single function कहने मतलब है अकेला अकेला होना चाहिए इसमें पिलस ना हो other function माइनस ना हो other function या अपान में ना हो other function अकेला होना चाहिए अकेला तो हर एक value पे mode क्या होता है function continuous होता है तो यही correct होगा ठीक है mode वाले कुशन कहीं आपको दिख जाएं सिंगल दिख जाएं ठीक है चाहें यह दिख जाए चाहें यह दिख जाएं तो कॉंटिने वह सारे एक बैलू पर होते हैं अब इसको हम रफ करेंगे अब नेक्स्ट की बात करेंगे यह तो होई गया है 20 देखो कहता है give the function fx equal इतना जैसे यहां पर देखो fx value कितनी है दो अगर अकेला होता जैसे यह केबल होता यह ना होता तो डारेक्ट ही हम continuous बिट्टिक लगा देते हैं अब आपको चेक करना पड़ेगा आगे लिखा है which of the following is incorrect इनकरेक्ट बताना है क्या बताना है इनकरेक् पर आपको काम करना है क्योंकि यहां से value मिल जाएगी देख लेना है और यहां पर बताया है discontinuous और continuous बताया यह बताया है अगर वैसे तो हम बता देते सिंगल होता है all values पर यह क्या होता continuous होता है तो अब आपको थोड़ा सा simplify करना पड़ेगा देख लो given that तो given that हम नहीं यह जीरो इकल से निकालते हैं जैसे अगर basic की बात करें तो आपको लिखना तो पड़ेगा ना अगर यह कुछ से रिटीन में पूछा गया तो ऐसे करके लिखना है given that हर एक लाइन आपको बताना है इसके सामने एक से नाट इकल जीरो है और और क्या बताया है वन है और एक इक से दो एक से एक जीरो पर काम करें जा एसे रिटीन अगर है आपका तो ऐसे करके लिखना आपसन आपसन लगा रहे तो कैसे भी क्यलकुलेशन करो इतनी सौड कैलकुलेशन करो कि फोर्जी ट्रिक बन जा तो यह जीरो के अप्वोजिट यह है अब निकालेंगे हैं रहर निकालो f 0 plus 0 equal limit h tends to 0 f 0 plus h और एक trick आपको पता है उससे लगा है second method से second method से जल्दी लग जाता है कौन सा second method है x tends to a fx equal f तो इसकी value तू निकाल चुके हो इसकी निकाल लो ये दोनों बताता है rhl भी बताता है और lhl भी बताता है और आपको पता है ये जो ना डिक्कल वाले कोशन है तो lhl भी यहां से निकलेगा और rhl भी यहां से निकलेगा इस type के कोशन कहीं मिल जाए आपको तो यही वाला rule use कर लो इसमें कम समय लगता है limit x tends to 0 fx चलो भाई आप क्या करेंगे हम limit x tends to 0 और बैलू रख लो fx क्या है मोड x है अब मोड x मोड x है तो आपको पता ही है एक्स ग्रेटर देन 0 मोड x है तो बैलू रख दो भाई क्या निकले है कि 0 मोड हमेशा पोश्टी बैलू देता है तो इसकी आंसरीड इसकी आंसरीड क्या है अलाग अलाग है limit x tends to 0 fx ए अंसरीड इक्वल नहीं है f0 के तो क्या हो गया then fx is not continuous यह continuous नहीं है not continuous at x equal 0 पे continuous नहीं है at x equal 0 पे देख लो continuous नहीं हो तो इसका मतलब क्या है यह not continuous क्या बोलते है discontinuous भी बोलते है तो यह तो मेरे प्यारे बच्चों यही incorrect है क्योंकि यहां पर बोला continuous है और मेरा क्या निगला not continuous तो इसने जूट बोला है और हमको चाहिए incorrect जो जूट बोल दे वही correct होगा इसने बोला है x equal 1 पे तो all values पर क्या होगा mode हर एक बोलूट बोला क्या होता है continuous होता है तो यहां पर x equal बन पर भी यह continuous होगा और यहां पर discontinuous add x equal 0 इसका मतलब है discontinuous add x equal 0 का मतलब है not continuous not continuous यह भी correct है मैंने पहरे बच्चों यह भी correct है मतलब अगर incorrect ही बात करें incorrect तो यह गलत है और गलत पे ही टिक लगाना है ठीक है गलत पे ही टिक लगाना है यह सही है इसलिए गलत है discontinuous का मतलब क्या होता है not continuous यह भी सही है लेकिन incorrect के लिए ये गलत है continuous in r minus 0 0 को छोड़ दिया क्योंकि 0 पर क्या है continuous है 0 को छोड़ने के बाद में जितनी value हो r की कुछ भी ले लो तो continuous होगा तो ये 3 क्या है सही है और ये गलत है गलत तो गलत पे ही आपको टिक लगाना है तो ये कुशन हो गया 21 21 बताएंगे आपको इसको उम्राफ करेंगे और 21 की कहानी आपको और सुनना पड़ेगी 21 की कहानी आपको और सुनना पड़ेगी यहाँ पर क्या बोला greater integer function है ये दो लिखा भी है कहता है इसकी value find करो इसकी value क्या करो find करो ये right hand limit भी बताता है और left hand भी limit बताता है मेरे प्यारे बचों greater integer function है जैसे यहाँ पर value 1 है तो आपने पड़ा होगा कि a plus y क्या देता है a देता है और a minus y क्या देता है a minus a minus 1 देता है मतलब ये चीज आपको मिल जाएगी rhl में और ये चीज मिल जाएगी lhl में ठीक है और हमसे बहलू कूछी गई है इसकी क्या होगी तो आपको पता है अगर बन है यहाँ पर बन है तो यहाँ पर बन डाल देंगे तो यहाँ पर बन आएगा यहाँ पर बन डाला तो बन माइनस बन जीरो आएगा तो rhl और lhl के अंजर शीट अनिकल निकली है मतलब डेज नाट एग्जिस्ट मतलब यह लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी क्योंकि यह लिमिट जो है एग्जिस्टेंस आप लिमिट की है यह दोनों ही लिमिट बताती है लेकिन यहाँ पर गेट इंटीजर फंक्सन है तो इसलिए आपको यह सीखना जरूर है तो डेज नाट एग्जिस्ट पर टिक लगा देना है बताओ इसे सॉल्ब करवाएं लिमिट हमसे मांगी गई है चलो बेसिक से लगा देते हैं वैसे तो आफसन तो आपको पता ही चल गया कौन सा करेक्ट है एक टॉन्टीवन देखो बेसिक से लगाएंगे तो पहले हम क्या लिखेंगे गिविन डैट एफ एक्स के एक कोईल ग्रेट इंटीजर फंक्सन एट एक्स उक्वल बन पर आपको काम करना है ठीक है और हमको क्या बताना है लिमिट ये बताना है क्या निकलेगी जीरो निकलेगी की वन निकलेगी की टू निकलेगी की डज नाट एक्जिस्ट निकलेगी इसके लिए आपको आरेचल निकालना पड़ेगा क्या निकालना होड़ेगा आरेचन भी आप एक लिमीट यह टेंस टूझ जी रिए लिमीट यह टेंस टू जीरो अब बंद प्लस यह इसमें रखेंगे वन प्लस यह आगया ठीक है अब लेमिट अटाएंगे तो पहले आपको इसकी वैलू बताना है बन्द क्या होगा वन होगा तो वन आगई तो थीक्शन अब नेकालेंगे और एचल निक्ल गई लेचल निकालो यह 1-0 एक लेमिट यह टेंज टू जीरो यह बन-माइनस एस तो लेमिट यह टेंज टू-0 बन-माइनस एस ग्रेट इं पॉइ लगा लो जो आपको याड रवे वन मैनस वन तो आंसवीड का मिलेगी ले मेट यह तो क्या एख टो जीरो जीरो आंसरीड मिलें मतलब यह जो है एफ तो जीरो के अलावा आपको देख लेना है यह जीरो एक को जीरो तो मेरे प्यारे बच्चों इसकी आंसर इट अलग अलग निकली है अब लिखो कैसे हम आपको बताते हैं इसको हम प्राफ करते हैं और लिखना है आपको इस यह यह बन प्लस जीरो एक कोल नहीं है यह बन माइनस जीरो के देन है एफ एक्स मैंसे लिमिट आपको बताना थेन लिमिट एक्स टेंज टू वन एक्स डाजन ऑट एगजिस्ट डाजन ऑट एगजिस्ट तेक यह बेशिक से लगा दिया इसको नोट करो जलदे ऐसे तो यह इसे तो आपको पता हीए जब भी फंक्षण मिल जाए घर को हम रहते हैं फिर आपको बता है विव आपको घ्रय इंटीजर अइसा है और आपको लिंट पूस ले तो दिमाग में बसा सालो में इंटीजर की जो लिमिट होती है डंट एक जिश्ट ही होती है ठीक है काई कहता है लिमिट जो है इस वाले फंक्शन की यह आगे लिखाए इनको डिवाइड करने पर इतना आया है इस कंडिशन बताई है यह और यम में बोला है कंडिशन बताओ यह एंड यह में कंडिशन कौन सी कि यहां पर है यह नाट इक्वल जीरो होगा मेरे पहरे बत्चों यह गलत होगा यह लिक्वल अगर जीरो रख दो तो इसकी अंसर फीट एग्जिस्ट ही बताएगी क्योंके इसकी अंसर फीट एग्जिस्ट है इसकी भी एग्जिस्ट है तो डिवाइड जब लगाएंगे तो एग्जिस्ट ही निकलेगी तो जीरो यह ल नीचे जिरू रख दिया तो infinite बने गा तो इसलिए यह correct है यह सही बोला है यह की value जो है नीचे ना रखो कुछ भी रखो और इसने बोला ym equal yl तो मेरे पहरे बच्चो इस यहां पर बोला ही नहीं है कि ym और yl same है, same नहीं बोला है मदब इसकी यह fx है और यह क्या है gx है, तो function अलग अलग है तो answer seed भी अलग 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 आएगी function अलग अलग है तो answer seed भी इसलिए यह गलत है तो वी आपको मिल गया है तो वी मिल गया है, नन अबदीज होगा ही नहीं क्योंकि नन अबदीज का मतल़ होता है इन में से कोई नहीं जब यह तीनों option गलत हों तो यह अपको टिक लगाना है लेकिन एक option आपको correct मिल गया तो नाना अब्दीश तो होगा ही नहीं अब नेक्स्ट बात करेंगे हम इसकी 23 23 में लिमिटर निकाल दो फॉर्म बन रही है जीरो अपन जीरो ये लास्पिटर रूल लगा लो तो ये जीरो हो जाएगा ये बन हो जाए ये इकी पावर एक्स बैलो डाल दो इकी पावर जीरो की बैलो बन तो बन का ए एकरेक्ट है ये तो डारेक्ट लगा सकते हो ये लास्पिटर रूल का यूज करके लेकिन हम बेशिक से बता देते हैं कौन सा है 23 मेरे प्यारे बच्चतों देख लो बेशिक देख लो भए आपको differentiate करना है numerator का अलग कर लो और denominator का अलग तो यहां पर एकी पावर एक्स का इसका जीरो इसका वन सौल करेंगे लिमिट एक्स टेंज टू जीरो एक्स टीक है अब लिमिट हटाके वैलो डाल दो ही कि पाव जीरो वन वन करेक्ट है 24 तो डारेक्ट ही बता सकते हो अभी रफ कर दें से बता देते हैं इसको नोट कर लो जल्दी इसको हटा देते हैं बेसिक से हमने आपको बताया नहीं तो डारेक्ट भी कर सकते हो इसको 23 को अब 24 में क्या बोला है the points of discontin आपको पॉइंट बताना है ऐसे कितने points है यह जो function है ना केन बना पान है कितने मतलब एक सी कितनी वैलू मिलेगी जिस पर यह function discontinuity है यह function क्या है discontinuity है ऐसी एक सी बैलू बताना है तो एक सी बैलू अगर रखोगे यहां पर बना पान एक से तो कहने मेरा मतलब है कुछ भी रखो यह discontinuity निवसी बताएगा क्योंकि 10x का जो गिराफ होता है जो हम आपको बताते हैं 10x का गिराफ होता है देखो 10x का गिराफ यह होता है यह वाला यह होता है 10x का गिराफ है यह 10x का गिराफ है मेरे प्यारे बच्चों कहने मतलब है discontinuity आपको देवना है जैसे यह गिराफ नहीं टूट रहा है जैसे गिराफ से भी सी को continuity और discontinuity गिराफ नहीं टूट रहा है जैसे कोई भी बेलू हो तो continuous बैटेगा इसपर कोई सी बेलू हो Anders वैटेगा इसपर कोई सी बैलू हो continuous बैटेगा अब जो यह वाली हैं यह वालीूं इन बैलू पर यह यह discontinuous देगा जो जगा छोड़ी है जैसे X value आपकी मिल गई minus 1 या कोण मिल गया कुछ भी हो तो यह जो यह line है इस पर continuous होगा जो भी यहां पर point मिलेगा ठीक है ठीक है अधर value पर यह discontinuous होगा other value पर तो यहां पर बोला है infinite value कितनी मिलेंगी point infinite मिलेंगे देखो न ऐसे बनाते रहो ऐसे करके graph बनाते रहो तो value तो infinite मिलेंगी भाई यह point बहुत सारे मिलेंगे जिस पर यह function क्या हो जाएगा discontinuous हो जाएगा तो infinite value मिल जाएंगी यह correct है समझगे graph तो जानते हो ना कोई दिक्कत नहीं आएगी graph के बारे में अगर पता है अब मेरे फ्यारे बच्छों 24 तक पॉस्टन हो गए तो चैप्टर फस्ट जो है limit and continuity objective टाइप पॉस्टन करवा दियां यही last में होते हैं अब अगली आएगे नया चैप्टर चैप्टर टू और उड़बाएंगे घरदा हारे कुस्टन का अगर यह मेरी क्लास चलेगे तो लाइक कर देना है और इस वीडियो को जादना जादना सेयर कर देना आपने प्रेंड सर्कल में मिलते हैं अगली क्लास में आज के लिए इतना ही काफी है धन्यवाद